Welcome back देवी और सज्जनों। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Mapping के apis. तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि Mapping ये चीज़ होती क्या है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि Mapping के apis क्या-क्या है। तो हम पहले देखेंगे कि गेट Mapping, तो जो Mapping जैसे हम कि हमने देखा डायनामिक मैप से जैसे हम क्रिएट करते हैं मैपिंग्स, तो उसको गेट करके कैसे देखना है, ऐड न्यू मैपिंग्स। अभी लास्ट वीडियो में तो हमने देख ही लिया था गेट मैपिंग्स का api. तो हम ये भी देख लेते कि हम एक बार डिफाइन किया हुआ मैपिंग्स, मतलब कलेक्शन में डिफाइन किया हुआ ऑलरेडी, और उसको न्यू मैपिंग्स कैसे ऐड कर सकते हैं और अपडेट, अपडेट कैसे कर सकते हैं Mapping. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम देखते हैं हमारे क्लस्टर की हेल्थ। तो ग्रीन फ्लैग है, सब बढ़िया। ठीक है, तो अभी हम एक कलेक्शन क्रिएट करते हैं आइटम्स के, और Mapping देखने के लिए api है गेट आइटम्स अंडरस्कोर Mapping. ठीक है, तो फिलहाल तो कोई Mapping नहीं है। हम ये दो फील्ड्स ऐड कर दें। ठीक है, अंडरस्कोर Mapping, ये ऑटो सजेशन दे देते हैं, ये एक बढ़िया बात है। ठीक है, अभी अंडरस्कोर क्यों अनसपोर्टेड पैरामीटर्स क्यों? अरे यार, ये Mapping निकाल देनी चाहिए। ये कब यूज़ होता है? जब हम इंडेक्स क्रिएशन के टाइम जब Mapping देते हैं तब यूज़ होता है। अब ये चल जाएगा। एक्नॉलेज ट्रू। ठीक है, तो अभी दो टाइप के मैपिंग्स प्रेजेंट है, age which is of type integer, email which is of type keyword. ठीक है, तो अगर इन फ्यूचर मान लो मेरे को नेम, नेम भी ऐड करना है तो हम वो भी कर सकते हैं। ये हटाता हूँ और नेम टाइप स्ट्रिंग है क्या पता नहीं, देखते हैं। टेक्स्ट, तो ठीक है, तो अभी देखते हैं, हाँ नेम भी ऐड हो चुका है। तो इस हिसाब से, इस तरीके से हम एक्स्ट्रा मैपिंग्स ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम कोई भी मैप फील्ड मॉडिफाई नहीं कर सकते। ठीक है, तो मान लो कोई भी फील्ड है जैसे कि एज, अभी एज को मेरे को कोई दूसरा इंटीजर छोड़ के लॉन्ग बनाना है तो वो हम नहीं कर सकते। एज लॉन्ग, देख illegal uh, attribute cannot be change from type integer to long. तो कैसे कर सकते हैं अपन? एक तरीका है री इंडेक्सिंग से, मतलब हमारा जो इंडेक्स बना हुआ है, जो डेटा इंडेक्स में प्रेजेंट है, उसको एक और इंडेक्स में कॉपी करके हम उस इंडेक्स का Mapping डिफाइन करके उसमें कॉपी कर सकते हैं। तो ऐसे हम Mapping अपडेट कर सकते हैं। तो ठीक है, अभी री इंडेक्सिंग का api देख लेते हैं। तो चलते हैं Elasticsearch के डॉक्यूमेंटेशन पेज पे। तो यहाँ पर जैसे हमने देखा हुआ है पोस्ट अंडरस्कोर री इंडेक्स करके ये रिक्वेस्ट है। यहाँ पर सोर्स इंडेक्स देते हैं और डेस्टिनेशन इंडेक्स देते हैं। ठीक है, और यहाँ पर आके आप देख सकते हैं कि हम क्या-क्या डाल सकते हैं और बहुत कुछ दिया हुआ है इस डॉक्यूमेंटेशन में। यहाँ पर आके पढ़ सकते हैं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। तो पाइपलाइन, रिक्वेस्ट बॉडी, बहुत सारे कुछ दिया हुआ है, डेस्टिनेशन दिया हुआ है, सॉर्ट। इधर आके देख सकते हैं कि हम क्वेरी भी, कस्टम क्वेरी भी डाल के दे सकते हैं कि जिसका यूज़र आईडी की है वही सिर्फ डेस्टिनेशन इंडेक्स में, में जाए विथ क्वेरी।
विथ मल्टीपल सोर्सेज भी कर सकते हैं कि इंडेक्स वन एंड टू मिल के इस इंडेक्स में जाए। विथ सिलेक्टेड फील्ड्स भी कर सकते हैं। सोर्स, वहाँ पर सोर्स डाल के यूज़र मतलब ये जो हम जिस इंडेक्स से हम कॉपी करना चाहते हैं उसमें से यूज़र आईडी और डॉक अंडरस्कोर डॉक फील्ड्स उठाओ और न्यू इंडेक्स में डालो। सिर्फ दो फील्ड्स डालने चाहिए। बहुत सारे ऑप्शंस है, मैं ये डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। फ़िलहाल हम ये जो फर्स्ट वाला है सीधे साधा वाला, इसको ट्राई करेंगे। इसको कॉपी किया मैंने, ठीक है। तो मैंने अभी ये री इंडेक्स का पेस्ट कर लिया। अभी पहले तो हम आइटम्स डिलीट करते हैं, ठीक है। तो आइटम्स का मैंने क्रिएट कर लिया और इसमें हम ये वाला डॉक्यूमेंट ऐड करते हैं, ठीक है। सक्सेसफुल आ गया, ठीक है। अभी एक बार गेट मैपिंग्स भी कर लेते हैं, देखते हैं कौन सा कौन सा मैप किया हुआ है। एज किया हुआ है, ईमेल और नेम, ठीक है। एज को लॉन्ग किया हुआ है, ठीक है। और ईमेल को दोनों डॉक वैल्यूज ट्रू है और इंडेक्स भी बनाया हुआ है, टाइप टेक्स्ट है, सेम विथ नेम, ठीक है। अभी मान लो हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, लेकिन कल अगर हम इन करोड़्स डॉक्यूमेंट आ गए तो हमारा इंडेक्स साइज बहुत बढ़ेगा, तो तब दिक्कत आने लगेगी। तो मान लो अब ये आपने सोचा कि हाँ नहीं यार, हमको एज को इंटीजर ही बनाना था, थोड़ा स्पेस बच जाता, ईमेल, ईमेल को सिर्फ स्टोर्ड रखना था, इंडेक्स, इंडेक्स रखना था सॉरी, और उसका इन्वर्टेड इंडेक्स नहीं बनाना था। नेम का तो ठीक है, तो इसको अपडेट कैसे करोगे, ठीक है। अभी फिर हम एज, हम और एक इंडेक्स क्रिएट करते हैं आइटम्स अंडरस्कोर न्यू करके, और उसमें एज को इंट बनाते हैं और ईमेल, ईमेल को टेक्स्ट सिर्फ, ठीक है।
Put items underscore new करके क्रिएट करते हैं और इसके बाद इसमें add properties new underscore mapping no handler type और इंट ठीक है इंटीजर ठीक है एक्नॉलेज्ड हो गया। अभी पोस्ट री इंडेक्स इधर हमको सोर्स डालना है। हमारा सोर्स क्या रहेगा? आइटम्स और डेस्टिनेशन आइटम्स अंडरस्कोर न्यू ठीक है, ये चलाते हैं। ठीक है, अपडेट हो गया भाई। ओके, अभी आइटम्स अंडरस्कोर न्यू का Mapping देख लेते हैं। इधर एज, ईमेल और नेम सब बढ़िया। एज आ गया इंटीजर, ईमेल आ गया टेक्स्ट और नेम आ गया है टेक्स्ट और ये, क्योंकि हमने वो अपडेट ही नहीं किया था और यहाँ से वो जो डिफ़ॉल्ट डायनामिकली क्रिएट कर दिया। ठीक है, आइटम्स अंडरस्कोर अभी हम डेटा क्वेरी करके देख सकते हैं, मैच ऑल, तो इधर आ गया Raju, Raju at Gmail dot com age. ठीक है, तो अभी और एक बार ये भी देख लेते हैं, डिलीट आइटम्स अंडरस्कोर न्यू। हम एक बार सिर्फ ईमेल एंड एज डाल के देख सकते हैं। तो उसके लिए हमने डाला था एक इधर था फील्ड्स, फील्ड्स करके कुछ तो था ना इधर कि सिर्फ, हाँ टर्म यूज़र आईडी, इधर टर्म यूज़र आईडी हो गया, डिश दो इंडेक्स हो गया, अंडरस्कोर सोर्स सिर्फ मेरे को यूज़र आईडी और डॉक भेजना रहा तो कैसा डाल सकते हैं अपन, कॉमा हमको एज और ईमेल डालना है, एज और ईमेल डालना है, नेम नहीं डालना। फिलहाल हमारे आइटम्स में अभी इस बार और एक डाल देते हैं, रोहन का भी डाल देते, ठीक है। तो आइटम्स में अभी दो डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट रहेंगे, ठीक है, दो डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट है विथ नेम, ईमेल, प्लेस और एज। तो जब भी हम इंडेक्स आइटम्स अंडरस्कोर न्यू में डालेंगे तो सिर्फ एज एंड ईमेल हमको डालना है। ओके, तो एक बार मैं पुट आइटम्स क्रिएट करता हूँ, ऑलरेडी एग्जिस्ट है, ठीक है, इसका Mapping डिफाइन करता हूँ, ठीक है, एक्नॉलेज्ड हो गया। अभी री इंडेक्स करके देखते हैं, तो ये भी टोटल टू डॉक्यूमेंट्स अपडेट किए, बढ़िया। अंडरस्कोर न्यू झकास एकदम, ये देखो सिर्फ ईमेल और एज कॉपी किया। तो ऐसे हम ई अपडेट कर सकते हैं इंडेक्स को। और जब कभी भी हमारा न्यू इंडेक्स पूरा क्रिएट हो गया, टेस्टिंग वगैरह हो गया, तो पुराना इंडेक्स हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो आपको थंबनेल में दिख जाएगा। Until then, good bye.